दोस्तों, दो रेखाओं के मध्य की न्यूनतम दूरी कैसे ज्ञात करते हैं अभी हम सीखेंगे। यहाँ पर इनकी इक्वेशन दे रखी है, वो भी किस फॉर्म में, वेक्टर फॉर्म में, यानी आपको सदिश समीकरण दिया हुआ है। करना क्या आपको, यहाँ पर जो इक्वेशन दे रखी है उनका इनके स्टैंडर्ड फॉर्म के साथ तुलना करना है। तो यहाँ से A one vector, B one vector, A two vector, B two vector आपके पास आ जाएगा। उसके बाद आपको देखना है कि ये आपकी विषम समतलीय रेखाएं हैं या समांतर रेखाएं। समझ आ गया? पहचान कैसे करेंगे समांतर रेखाओं की? समांतर रेखाओं में आपका बी वेक्टर क्या होगा, दोनों में समान होगा। विषम समतल समतल समतलन में बी वेक्टर अलग अलग हुआ, तो ये कौन से टाइप के देखिए अलग अलग बी वेक्टर है, यानी विषम समतलीय है। विषम समतलीय में डिस्टेंस ज्ञात करने के लिए आप ये सूत्र काम में लेंगे। ओके, चलिए हम इनकी तुलना करते हैं। तो बी वन वेक्टर यहाँ पे कितना है आपका, two i cap minus j cap plus k cap है। ए वन वेक्टर, ये आपका ए वन वेक्टर है, i cap plus j cap. Okay, यहाँ तक ठीक है। अब ठीक इसी प्रकार से इसकी और इसकी तुलना करते हैं दो नंबर की, तो आपका A two vector two i cap plus j cap minus k cap है। ओके, समझ आ गया। और बी टू वेक्टर जो है वो है आपका three i cap minus five j cap plus two k cap. यहाँ तक ठीक है। अब यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला काम में लेना, आपको ये फॉर्मूला काम में लेना है। तो आपको क्या निकालना आना चाहिए, B one cross B two. तो ये मैं सबसे आसान तरीके से आपको बता दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। इनका क्रॉस प्रोडक्ट करना है। दोस्तों, वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट करना अपने आप में एक महत्वपूर्ण पॉइंट होता है। आपको करना क्या है, यहाँ i cap j cap k cap लिख देना है। उसके बाद देखो पहले कौन आ रहा है, बी वन वेक्टर। तो बी वन वेक्टर में देखिए आई कैप के साथ जो है, जे कैप के साथ जो है उसको जे कैप के नीचे लिख दो, के कैप के साथ जो है उसको के कैप के नीचे लिख दो। बाद में कौन आ रहा है, बी टू। तो सिमिलरली इसमें आई कैप के साथ जो आ रहा है, जे कैप के साथ जो आ रहा है, के कैप के साथ जो आ रहा है उनको लिख दिया। यहाँ तक ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए ये आपका क्या है, एक डिटर्मिनेंट है। डिटर्मिनेंट का वैल्यू कैसे निकालते हैं, यहाँ पे हम जैसे आई कैप को लेते हैं तो इसको कैंसिल करते हैं, इनका एक डिटर्मिनेंट लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे आई कैप के साथ क्या आएगा, मैं पूरा कैलकुलेशन करके लिखता हूँ। इनका गुणा यानी माइनस दो माइनस इनका गुणा, तो ये खुद माइनस का तो प्लस का, यानी आपका आ जाता है यहाँ पर प्लस का तीन। ओके, चलिए मैं पूरा करके दे, आपको दे देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए।
इस पंक्ति को छोड़ देना, इस स्तंभ को, बाकी का जो बचा उनका गुणा करना, इसका इसके साथ गुणा, इसका इसका साथ गुणा और इसमें से माइनस, ये माइनस फाइव गुणा प्लस का वन माइनस फाइव और माइनस हो रहा है तो ये प्लस का फाइव आ गया, बीच में प्लस का चिन्ह लेना है, ठीक है, या माइनस का चिन्ह लेना है, ये महत्वपूर्ण बात है। यहाँ पे दोस्तों बीच में माइनस का चिन्ह लेना है, इस फर्स्ट रो के सापेक्ष एक्सपांड कर रहे हैं तो बीच में माइनस का चिन्ह लेना है। अब क्या करना है, इसको डिलीट करना है दोस्तों, इस, <clears throat> इसको डिलीट करना, बचा कौन, इनका गुणा माइनस इनका गुणा प्लस के कैप। ओके, विशेष रूप से ये इस चिन्ह का ध्यान रखना चाहिए। इसको डिलीट किया, इसको डिलीट किया, और बाकी यदि आपको यहाँ समझ नहीं आया तो ये पूरा एक अलग से टॉपिक होता है डिटरमिनेंट निकालना का। ये देखिए थ्री गुणा माइनस वन माइनस थ्री और ये माइनस होगा तो माइनस गुणा माइनस गणित में प्लस हो जाता है। इसके साथ कौन आ रहा आपका, के कैप। यहाँ पर देखिए आपका कितना आया दोस्तों, थ्री आई कैप, यहाँ पर जे कैप आपका आ गया यहाँ पर सेवन, किसका वो भी माइनस का के कैप। ओके, कैसे आया ये, माइनस का टेन होगा और प्लस का थ्री है तो माइनस का सेवन। अब दोस्तों अगले स्टेप में क्या निकालना है आपको, इनका नीचे देखो यहाँ पर ध्यान से इनका मैग्नीट्यूड निकालना है। तो मैग्नीट्यूड कैसे आएगा, मैग्नीट्यूड आता है दोस्तों अंडरूट में आई कैप के साथ जो आ रहा है उसका स्क्वायर, जे कैप के साथ वन आ रहा है तो इसका स्क्वायर वन, यहाँ सात का स्क्वायर कितना हो गया उनपचास, तो पचास प्लस नौ आपका हो जाता है ये उनसाठ अंडरूट में। ये तो आ गया इसका आपका नीचे का भाग। और अब इसी के साथ A two minus A one भी आपको निकालना पड़ेगा। देखिए A two minus A two minus A vector vector A two minus vector A one भी निकालते हैं। क्या करना क्या, देखिए इसमें से इसको माइनस करना है तो ये टू आई कैप है, इसमें से आई कैप जाएगा तो कितना आएगा आपका आई कैप। ये जे कैप है, माइनस जे कैप जीरो हो गया। के कैप है, यहाँ के कैप की कोई टर्म नहीं है तो ये एस का आ गया माइनस के कैप। अब देखिए यहाँ पे आपको डॉट प्रोडक्ट भी निकालना आना चाहिए। इसका वैल्यू हमारे पास कितना आ रखा है, under root fifty nine. Dot product कैसे निकालते हैं, देखिए आई कैप का आई कैप के साथ गुणा होता है और यहाँ पर I cap dot I cap आपका वन होता है। ओके, बाकी किसी का भी गुणा करेंगे I cap dot J cap वो सब जीरो हो जाएगा, समझ गए। आई कैप का आई कैप के साथ गुणा करने पर आपका कितना आ गया थ्री।
ओके, और जे कैप की टर्म नहीं, यानी जे कैप का जीरो हो गया। इसका इसके साथ गुणा करते हैं तो देखिए माइनस वन गुणा माइनस सेवन कितना आ गया आपका सेवन, यानी आपका आ गया ये दस बट्टे अंडरूट में फिफ्टी नाइन। ये आ गया आपका डिस्टेंस इन दो लाइंस के बीच का। ओके, इसको हम क्या कहते हैं, न्यूनतम दूरी। अब दोस्तों हम अगले video में आराम से फिर मिलेंगे।